Hello students, myself Dr. Ashish Shrivastava और आज के इस लेक्चर में मैं आपसे डिस्कस करूंगा HUMAN_EAR पर एक बहुत सिंपल सी बहुत छोटी सी डीपीपी, यानी कि 10 ऐसे क्वेश्चंस मैं HUMAN_EAR पर आपके सामने लेकर आया हूं जिन क्वेश्चंस के आपको राइट आंसर देने हैं। उनके राइट आंसर जब आप दे चुके होंगे उसके बाद मैं उन क्वेश्चंस के आपको राइट आंसर को बताऊंगा भी और साथ में उनके सॉल्यूशंस भी आपको समझाऊंगा। तो एक्चुअली डीपीपी 1 जो HUMAN_EAR पर बेस्ड है उसका बेसिक मोटिव है कि आपने HUMAN_EAR को अगर प्रॉपर वे में मुझसे पढ़ा है तो उसके बाद आपसे वो सभी क्वेश्चंस बनने चाहिए जो इस डीपीपी में दिए गए हैं। चलिए तो मैं स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले हम पहले क्वेश्चन पर आते हैं। हर क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट का टाइम मिलने वाला है। आप इस क्वेश्चन को बड़े केयरफुली पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे और इस क्वेश्चन का आपको राइट आंसर देना है। क्वेश्चन में आपको एक डायग्राम दिया गया है, उस डायग्राम को लेवल्ड किया गया है ए बी सी डी से। आपको देखना है कि जो लेवलिंग ऑफ डायग्राम है उसमें जो भी उसके रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स दिए गए हैं उसमें से ऐसा कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट स्टेटमेंट है। यानी कि आपको आइडेंटिफाई जो करना है वो ये करना है कि इनमें से इस डायग्राम में जो भी लेवलिंग करने के बाद नाम दिए गए हैं ए बी सी डी, उनके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट्स हैं, आपको वो स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है जो करेक्ट स्टेटमेंट होना चाहिए। तो आपका टाइम जो है वो जल्दी से खत्म होने वाला है। आप सबसे पहले इस क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ेंगे, चारों स्टेटमेंट्स को पढ़ेंगे और आपको बताना है इस क्वेश्चन में चारों स्टेटमेंट में से वो स्टेटमेंट कौन सा है जो इस क्वेश्चन के लिए सही स्टेटमेंट होगा। तो चार यहाँ पर स्टेटमेंट आपके सामने है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ए बी सी डी करके चार डिफरेंट अलग-अलग आपको डायग्राम में लेबलिंग की गई है। सब चलिए आपका टाइम यहाँ पर खत्म होता है। अगर आपने इस क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने वो सिलेक्ट कर लिया है तो आप ध्यान से समझेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए। सबसे पहले मैं इस लेबलिंग के आपको मीनिंग बता देता हूं। यहां पर ए रिप्रेजेंट कर रहा है स्काला वेस्टिबुलाई को, ठीक है ना। यहां पर सी रिप्रेजेंट कर रहा है स्काला मीडिया को, यहां पर डी रिप्रेजेंट कर रहा है स्काला टिम्पेनाई को, और यहां पर बी रिप्रेजेंट कर रहा है ORGAN_OF_CORTI में प्रेजेंट HAIRS_CELLS को। चलिए तो यहां पर मैंने चारों जो लेवलिंग है उसको मैंने यहां पर प्रॉपर वे में अरेंज कर दिया है, ठीक है ना। तो यहां पर जो बी है वो HAIRS_CELLS को दिखा रहा है, सी जो है वो स्काला मीडिया को दिखा रहा है, ए जो है वो स्काला वेस्टिबुलाई को दिखा रहा है, डी जो है वो स्काला टिम्पेनाई को दिखा रहा है। अब पहला स्टेटमेंट कह रहा है वी इज द स्ट्रक्चर जहां पर HAIRS_CELLS विजुअल रिसेप्टर की तरह एक्ट करती हैं। तो पहला स्टेटमेंट यहां पर पूरी तरह से गलत हो जाता है, क्योंकि आपको ये पता है कि HAIRS_CELLS जो हैं वो ऑडिटरी रिसेप्टर हैं। ऑडिटरी रिसेप्टर का मतलब आपको बता चुका हूं मैं कि इन्हें रिसेप्टर ऑफ हियरिंग भी कहा जाता है, या फिर ये ऑडिटरी रिसेप्टर्स हैं और ये प्रेजेंट होती हैं ORGAN_OF_CORTI पर, ठीक है ना। तो पहला स्टेटमेंट गलत है और आपको करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है, इसलिए पहला ऑप्शन आपके लिए सही आंसर नहीं होगा। सेकंड जो यहां पर ऑप्शन दिया जा रहा है उसमें दिया जा रहा है कि A and C are filled with perilymph and D is filled with the endolymph. तो मैं आपको साफ-साफ बता देता हूं, यहां पर स्काला वेस्टिबुलाई में पेरीलिम्फ होगा, स्काला टिम्पेनाई में पेरिलिम्फ होगा, लेकिन स्काला मीडिया जो है उसमें एंडोलिम्फ होता है क्योंकि ये बोनी लेबिरिंथ से घिरा होता है। तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि ए और सी में पेरिलिम्फ भरा होता है, जबकि हम देख रहे हैं ए में पेरिलिम्फ है लेकिन सी में एंडोलिम्फ होगा, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू भी आपके लिए क्या होगा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट होगा। और आपको किसे सिलेक्ट करना है, करेक्ट स्टेटमेंट को। तीसरा नंबर ऑप्शन देखेंगे, A ends at the oval window and D ends at the round window. तो स्केला वेस्टिबुलाई जो होता है वो आपने पढ़ा हुआ है कि ओवल विंडो में ओपन होता है, जबकि स्केला टिम्पेनाई जो होता है वो आप जानते हैं कि वो स्केला, अ, वो एक राउंड विंडो में ओपन होता है, जो कि ओपन होती है, राउंड विंडो ओपन होती है इनटू मिडिल ईयर। तो आप अच्छे से जानते हैं कि तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है और ये एनसीईआरटी की लाइन है। एंड फोर्थ नंबर स्टेटमेंट को हम पढ़ लेते हैं। इसमें बताया जा रहा है कि जो बी है, बी मतलब कि जो बेसिकली हम कह सकते हैं HAIRS_CELLS यहाँ पर है, तो यहाँ पर बताया जा रहा है बी जो है वो प्रोजेक्टिंग रिज को यहाँ पर कंसिस्ट किए होती है, जिसमें मैक्यूला प्रेजेंट होते हैं, that at, that act as specific receptor for maintaining the body balance. तो पहली चीज तो ये जो डायग्राम है वो COCHLEA का डायग्राम है, और यहाँ पर इन्होंने जो वर्ड यूज किया है मैक्यूला, इसके बारे में ज्यादा सोचे बिना ही हम बता सकते हैं कि मैक्यूला जो आपको देखने को मिलेगा वो ओटोलिथ ऑर्गन में देखने को मिलेगा, और ओटोलिथ ऑर्गन का मतलब होता है सैक्यूल एंड यूट्राइकल, और ये दोनों चीजें जो हैं वो मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ के बलून लाइक स्ट्रक्चर हैं जो वेस्टिबुलर एपरेटस में प्रेजेंट होते हैं। तो आपका स्टेटमेंट नंबर फोर भी पूरी तरह से गलत है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होना चाहिए वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। अगले क्वेश्चन पर आते हैं हम। सेकंड क्वेश्चन आपसे कह रहा है which of the following is not true about ear ossicle, यानी कि ईयर ऑसिकल के संदर्भ में इनमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो गलत स्टेटमेंट, अ, जो कि गलत स्टेटमेंट है या वो सही नहीं है ईयर ऑसिकल्स के रिगार्डिंग। तो पहला दिया गया है मेलियस इनकस स्टेपस, तो हम सभी जानते हैं मेलियस इनकस स्टेपस जो होती हैं वो ईयर ऑसिकल्स के नाम है, यानी ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा लिखा हुआ है ear ossicle increase the efficiency of transmission of sound wave to inner ear, तो हम सभी जानते हैं ये बिल्कुल सही सेंटेंस यहाँ पर लिखा हुआ है। जो ईयर ऑसिकल्स होती हैं वो साउंड वेव को एम्पलीफाइड करती हैं और उसको ट्रांसफर करती है आउटर ईयर से इनर ईयर में, और ये मिडिल ईयर में प्रेजेंट होती हैं, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तीसरा लिखा हुआ है यहाँ पर malleus is attach to the tympanic membrane of cochlea, that is exactly wrong statement, क्योंकि टिम्पेनिक मेम्ब्रेन ऑफ COCHLEA से अटैच नहीं होती है मेलियस, जबकि हम जानते हैं कि मेलियस जो है वो इनर ईयर में, इनर ईयर में मेलियस जो है, सॉरी इनर ईयर में मेलियस पहली बोन है जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन से तो अटैच होती है लेकिन COCHLEA नहीं, एक्सटर्नल ईयर। तो यहाँ पर राइट आंसर होना चाहिए था, अगर ये स्टेटमेंट को आप राइट स्टेटमेंट बनाना चाहते हैं तो यहाँ COCHLEA की जगह क्या होना चाहिए था, एक्सटर्नल ईयर। तो आपको अच्छे से पता है टिम्पेनिक मेम्ब्रेन COCHLEA में नहीं होती है, tympanic membrane is the part of external ear. तो ये स्टेटमेंट जो आपका है वो डेफिनेटली गलत स्टेटमेंट है। अगला स्टेटमेंट भी हम पढ़ लेते हैं, stapes is attach to the oval window of the COCHLEA। तो आप बिल्कुल सही लिखा हुआ है कि हमने पढ़ा हुआ है कि जो स्टेपस लास्ट ईयर ऑसिकल है साइज में छोटी होती है, इसका शेप स्टिरअप शेप होता है और ये COCHLEA के ओवल विंडो में अटैच होती है, ओवल विंडो से अटैच होती है। And oval window ends and end में प्रेजेंट होती है किसके, स्कैला वेस्टिबुलाई के। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए स्टेटमेंट नंबर थ्री, यानी ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि आपको इस क्वेश्चन में क्या सिलेक्ट करना था, नॉट ट्रू, यानी कि गलत स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना था। अगला क्वेश्चन पर हम आते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है which of the following statement is not correct regarding COCHLEA, यानी इनमें से कौन सा एक स्टेटमेंट है जो COCHLEA के रिगार्डिंग गलत स्टेटमेंट है, यानी कि COCHLEA के रिगार्डिंग आपको इनमें से गलत स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है या वो स्टेटमेंट करेक्ट नहीं होना चाहिए। तो आपको एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, जल्दी से इस क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। इस क्वेश्चन के आंसर में आपको कैसे देना है, पहला स्टेटमेंट आप ध्यान से पढ़ेंगे। पहला स्टेटमेंट लिखा है कि COCHLEA यानी कि it consist of bony labyrinth and membranous labyrinth, तो भाई ये तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है। जो COCHLEA होता है वो मेम्ब्रेनस और बोनी लेबिरिंथ से मिलकर बना होता है। इवन पूरा इंटरनल ईयर ही बोनी लेबिरिंथ और मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ से मिलकर बना होता है। उसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है कि इट कंटेन थ्री चैम्बर, तो भाई हम जानते हैं COCHLEA में तीन चैम्बर होते हैं, सबसे ऊपर वाले को स्काला वेस्टिबुलाई कहते हैं, तो ये भी सही लिखा है। मिडिल वाले को स्काला मीडिया कहते हैं, ये भी सही लिखा है। लोअर वाले को स्काला टिम्पेनम कहते हैं, ये भी सही लिखा है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तीसरा स्टेटमेंट आपसे बोल रहा है कि the middle ear, the middle and lower chamber communicate through helicotrema. तो भाई यहाँ पर मिडिल नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर अपर होना चाहिए था। तो पहला अपर और सबसे नीचे वाला लोअर चैम्बर जो है वो स्मॉल अपर्चर से कनेक्ट होते हैं, यानी कि अपर चैम्बर को हम स्काला वेस्टिबुलाई कहते हैं और लोअर चैम्बर को स्काला टिम्पेनाई कहते हैं। Scala vestibuli and scala tympani connected with a small hole like structure which is called helicotrema. तो तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। एंड फोर्थ स्टेटमेंट जो नॉन एनसीईआरटी स्टेटमेंट है आपको ध्यान से पढ़ना है। COCHLEA contains 16,000 to 24,000 hair cells arranged in four row. तो ये मैं आपको बता देता हूं, एक्सटर्नल इंफॉर्मेशन है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। एक COCHLEA के पास 16,000 से 24,000 तक HAIRS_CELLS होती हैं और वो चार रो में या लाइनों में अरेंज होती हैं। तो चौथा स्टेटमेंट भी आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि आपको क्या सेलेक्ट करना था, नॉट करेक्ट, यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना था। चलिए अगला क्वेश्चन है sensory hair cells are present in. Sensory hair cells कहां पर प्रेजेंट होती हैं? तो भाई इस क्वेश्चन का आंसर बहुत सिंपल है आपके लिए देना, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर आपको सिलेक्ट करना है। HAIRS_CELLS जो हैं वो कहां पर प्रेजेंट होती हैं, तो मैंने आपको बताया था अपने लास्ट लेक्चर में, यानी HUMAN_EAR पार्ट फोर में या पार्ट थ्री में भी आपको ये चीज़ मैंने बताई है कि HAIRS_CELLS जो है वो ऐसा नहीं है केवल COCHLEA के ORGAN_OF_CORTI में प्रेजेंट होती है। ORGAN_OF_CORTI में प्रेजेंट HAIRS_CELLS तो रिसेप्टर ऑफ हियरिंग है या ऑडिटरी रिसेप्टर है, लेकिन, लेकिन मैंने आपको बताया था कि ओटोलिथ ऑर्गन्स में एक बहुत ही सेंसरी पार्ट होता है जिसको क्रिस्टा एम्प्यूलारिस कहते हैं। तो क्रिस्टा एम्प्यूलारिस जो है, या जिसको शॉर्टली क्रिस्टी का कह दिया जाता है, ये एक ऐसा पार्ट होता है जो प्रेजेंट होता है ओटोलिथ ऑर्गन में, यानी कि सैक्यूल और यूट्राइकल के बेस पर। और यहाँ पर भी मैं आपको बता देता हूँ HAIRS CELLS जो है वो प्रेजेंट होती हैं, तो क्रिस्टी में HAIRS CELLS प्रेजेंट होती हैं, ये आपको पता है। अगला ऑप्शन आपका लिखा हुआ मैक्यूला या मैक्यूला भी कहते हैं इसको। मैक्यूला जो है बेसिकली ये भी एक सेंसरी पार्ट है और ये रिज लाइक स्ट्रक्चर भी होता है और ये प्रेजेंट होता है बेसिकली सेमी सर्कुलर कैनाल में। और सेमी सर्कुलर कैनाल के बेस में एम्प्यूला रीजन जो है, सॉरी सेमी सर्कुलर कैनाल में नहीं, मैं आपको बता देता हूं, क्रिस्टा जो है वो सेमी सर्कुलर कैनाल में प्रेजेंट होता है और ये एम्प्यूलारिस से याद रखें आप, एम्प्यूला, यहां पर मैं थोड़ी सी आपसे माफी चाहूंगा, एम्प्यूला यहां पर नाम से आपको याद रखना है कि सेमी सर्कुलर कैनाल का जो बेस वाला पार्ट होता है, ये वाला पार्ट, तो बेस वाले पार्ट को हम एम्प्यूला कहते हैं और यहां पर एक रिज लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसको हम क्रिस्टा एम्प्यूलारिस कहते हैं। तो मैं यहां पर आपने स्टेटमेंट को थोड़ा सा वापस लेता हूं, क्रिस्टी या crista ampullaris is the sensory part of semi circular duct, it is the ridge like structure और उसमें HAIRS CELLS प्रेजेंट होती हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मेंटेनेंस ऑफ बॉडी बैलेंस में। स्पेसिफिकली बात करूं तो ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डायनामिक बैलेंस को बनाए रखने में। अब बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अब मैं आता हूं सेकेंड नंबर ऑप्शन पर, मैक्यूलाई। मैक्यूलाई बेसिकली प्रेजेंट होता है, कहां पर प्रेजेंट होता है तो हम जानते हैं ये ओटोलिथ ऑर्गन में प्रेजेंट होता है, यानी कि जो यूट्राइकल हैं और जो सैक्यूल हैं वेस्टिबुलर एपरेटस में मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ के बलून लाइक स्ट्रक्चर जिनको कलेक्टिवली ओटोलिथ कहा जाता है, उसमें भी कुछ सेंसरी पार्ट होते हैं, वो भी रिज लाइक स्ट्रक्चर ही होते हैं जिनको मैक्यूली या मैक्यूला कहते हैं, और इनमें भी HAIRS CELLS प्रेजेंट होती हैं। They also play very important role in maintenance of body balance and body posture. और आपको बता दूं स्पेसिफिकली ये किस प्रकार के बॉडी बैलेंस को मेंटेन करने के लिए उपयोगी हैं, तो मैं आपको बता देता हूं स्टैटिक बैलेंस को। और इनके पास भी क्या होती हैं, HAIRS CELLS होती हैं, यानी क्रिस्टी में भी HAIRS CELLS होती हैं भाई, मैक्यूलाई में भी HAIRS CELLS होती हैं, COCHLEA में तो डेफिनेटली HAIRS CELLS होती हैं क्योंकि COCHLEA में ORGAN OF CORTI HAIR CELLS को कंसिस्ट करता है जो ऑडिटरी रिसेप्टर की तरह एक्ट करती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए, डेफिनेटली ऑल ऑफ दीज, यानी कि राइट आंसर जो इस क्वेश्चन का होगा वो होगा ऑल ऑफ दीज, यानी आंसर नंबर 4। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है the sequence of fluid present from upper to lower chamber of COCHLEA, जिसमें पी रिप्रेजेंट कर रहा है पेरिलिम्फ को, ई रिप्रेजेंट कर रहा है एंडोलिम्फ को। जल्दी से आपको क्या करना है, जल्दी से आपको एक डायग्राम बना लेना है और मैं डायग्राम में आपको बता देता हूं कि कौन सा फ्लूइड कहां पर प्रेजेंट होता है। ये मैंने लीनियर फ्रंटल व्यू ले लिया किसका, COCHLEA का, जिसमें अंदर वाली जो आपको ये स्ट्रक्चर दिख रहा है ये मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ है और बाहर वाली जो है वो बोनी लेबिरिंथ है। इसको मैं बोलूंगा स्केला वेस्टिबुलाई, इसको बोलूंगा स्केला मीडिया, इसको बोलूंगा स्काला टिम्पेनाई। स्काला वेस्टिबुलाई जो होती है उसमें क्या प्रेजेंट होता है तो आप कहेंगे पेरीलिम्फ। स्काला मीडिया में क्या होता है तो आप कहेंगे एंडोलिम्फ। और स्काला टिम्पेनाई में क्या प्रेजेंट होता है तो पेरीलिम्फ। तो अपर से लोअर की तरफ सीक्वेंस होना चाहिए पीईपी। तो यहां पर पीईपी आपको ऑप्शन नंबर वन में दिखाई दे रहा है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, which of the following function is not associated with middle, middle ear, यानी कि आपको इसमें से चार ऑप्शन है, उसमें से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें दिया गया फंक्शन मिडिल ईयर से एसोसिएटेड नहीं है, यानी कि मिडिल ईयर से जो फंक्शन एसोसिएटेड नहीं है आपको केवल उस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। Amplification of sound wave definitely ये मिडिल ईयर का फंक्शन होता है। Amplification of sound wave middle ear का फंक्शन होता है क्योंकि मिडिल ईयर में थ्री ईयर ऑसिकल्स होती हैं, मेलियस, इनकस, स्टेपस, जो कि साउंड वेव को एम्पलीफाइड करने का काम करती है। तो ये फंक्शन तो एसोसिएटेड है मिडिल ईयर से। Second option equilibrium of air pressure, तो मिडिल ईयर में यूस्टेशियन ट्यूब प्रेजेंट होती है जो कि मिडिल ईयर में एयर प्रेशर को मेंटेन करती है, उस वजह से ही टिम्पेनम जो होता है वो मेलियस पर साउंड वेव या वाइब्रेशंस को ट्रांसफर करने में कैपेबल होता है। तो ये फंक्शन भी मिडिल ईयर का है। Transmission of sound wave from external ear to internal ear, तो डेफिनेटली ये फंक्शन भी मिडिल ईयर का है क्योंकि ईयर ऑसिकल्स जो होती हैं वो एक्सटर्नल ईयर से लेने वाले साउंड वेव को ट्रांसफर करती हैं इंटरनल ईयर में। और चौथा ऑप्शन जो है वो है स्टैटिक इक्विलिब्रियम। तो हम जानते हैं कि स्टैटिक इक्विलिब्रियम जो है वो डेफिनेटली किसी भी प्रकार से मिडिल ईयर का फंक्शन नहीं है। स्टैटिक इक्विलिब्रियम जो है वो बेसिकली फंक्शन किसका है, तो आपका आंसर होगा ओटोलिथ ऑर्गन का, यानी कि वेस्टिब्युलर एपरेटस में otolith organ specifically responsible for the static balance या स्टैटिक इक्विलिब्रियम, जिसमें कि सैक्यूल एंड यूट्राइकल मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ के दो बलून लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनके बेस पर प्रेजेंट होता है एक सेंसरी पार्ट जिसको हम बेसिकली मैक्यूला कहते हैं, और मैक्यूला में प्रेजेंट होती हैं hair cells which are responsible for static balance. तो यहां पर राइट आंसर इस क्वेश्चन का होगा ऑप्शन नंबर फोर। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि वो फंक्शन मिडिल ईयर से एसोसिएटेड नहीं है। जल्दी से बढ़ते हैं आगे। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है mark the largest ear ossicle in case of human. इनमें से चार ईयर ऑसिकल्स आपको दिख रही हैं। बेसिकली यहां पर चार आपको नाम दिए गए हैं, उनमें से आपको बताना है सबसे लार्जेस्ट ईयर ऑसिकल कौन सी है, वो भी ह्यूमन में। तो मैं आपको बता दूं ये चारों ईयर ऑसिकल्स हैं। हालांकि जो आपको दिख रहा है कोल्यूमेला ऑरिस, कोल्यूमेला ऑरिस जो है वो आपको बता देता हूं ये एम्फीबिया में, ये बेसिकली एम्फीबिया में, रेप्टाइल्स में और पक्षियों में यानी कि बर्ड्स में। एम्फीबिया, रेप्टाइल्स और बर्ड में आपको बता देता हूं एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो बोन्स का बना भी हो सकता है, जो कार्टिलेज का बना भी हो सकता है, और ये बेसिकली क्या करता है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को कनेक्ट करने में इनर ईयर से काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो कोल्यूमेला ऑरिस जो है, पहली चीज तो वो ह्यूमन में प्रेजेंट नहीं होती है, तो इस ऑप्शन को हम बिल्कुल अलग कर देते हैं क्योंकि एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स और बर्ड में प्रेजेंट एक ऐसी रॉड लाइक स्ट्रक्चर है जो बोनी भी हो सकता है, कार्टिलेज का बना भी हो सकता है, और इसका फंक्शन होता है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से इनर ईयर को कनेक्ट करना, पर ये ह्यूमन में बिल्कुल प्रेजेंट नहीं होती है। तो ह्यूमन में तीन ही बोन्स प्रेजेंट होती हैं, मेलियस, इनकस, स्टेपस, और उसमें सबसे लार्जेस्ट बोन कौन सी होती है तो हम आपको बता देते हैं, सबसे बड़ी है मेलियस, उसके बाद इनकस, उसके बाद स्टेपस। तो सबसे बड़ी इसमें से कौन सी होगी, तो आपका आंसर होगा मेलियस, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपको याद रखना है ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन है TECTORAL_MEMBRANE is present in. TECTORAL_MEMBRANE कहां पर प्रेजेंट होती है, तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं TECTORAL_MEMBRANE क्या होती है। COCHLEA के स्ट्रक्चर में आप जब देखते हैं कि बेसिलर मेम्ब्रेन के ऊपर यानी बेस पर प्रेजेंट होती है एक हाईली स्पेसिफिक ऑर्गन जिसको ORGAN_OF_CORTI कहते हैं, जो कंसिस्ट किए होता है HAIRS_CELLS को, जिसके ऊपर यानी कि ORGAN_OF_CORTI के ऊपर एक कवरिंग होती है जो थिन इलास्टिक कवरिंग होती है, जिसको पहली चीज तो हम TECTORAL_MEMBRANE नाम देते हैं। तो TECTORAL_MEMBRANE प्रेजेंट होती है ORGAN_OF_CORTI के ऊपर, जो कि एक थिन इलास्टिक मेम्ब्रेन है, लेकिन यहाँ पर चैम्बर्स को ऑप्शंस में दिया गया है, तो आपको बताना है कि TECTORAL_MEMBRANE कहाँ पर प्रेजेंट होगी। तो मैं जल्दी से क्या करता हूँ, एक डायग्राम बना देता हूँ। ये बोनी लेबिरिंथ ये मैंने बना दी, उसके अंदर मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ, मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ पर आप देखते हैं कि ORGAN_OF_CORTI प्रेजेंट होता है और ORGAN_OF_CORTI के ऊपर एक थिन इलास्टिक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है ये। तो ये मैंने एक थिन इलास्टिक मेम्ब्रेन बना दी जिसको मैं क्या नाम दे रहा हूँ, TECTORAL_MEMBRANE। तो इसको मैंने नाम दे दिया TECTORAL_MEMBRANE। तो बेसिकली TECTORAL_MEMBRANE कहाँ प्रेजेंट है, तो देखिए ये स्काला वेस्टिबुलाई है, नीचे वाला स्काला टिम्पेनाई है, बीच में स्काला मीडिया है। तो अब लिटरली आप देखेंगे कि जो टिम्पैनिक, अ, TECTORAL_MEMBRANE है वो कहाँ पर प्रेजेंट है, तो TECTORAL_MEMBRANE प्रेजेंट होती है स्काला मीडिया में। तो आप देखिए अब ऑप्शंस क्या कह रहे हैं, अपर चैम्बर ऑफ COCHLEA गलत हो जाता है, ये आपका आंसर नहीं हो सकता। Middle chamber of membranous labyrinth बिल्कुल सही है, middle chamber of membranous labyrinth को ही हम क्या बोलते हैं, स्काला मीडिया, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। उसके बाद लोअर चैम्बर ऑफ COCHLEA, तो भाई लोअर चैम्बर ऑफ COCHLEA मतलब कि स्काला टिम्पेनाई, और स्काला टिम्पेनाई में बिल्कुल भी TECTORAL_MEMBRANE की प्रेजेंस आपको देखने को नहीं मिलेगी, यहाँ पर पेरिलिम्फ भरा होगा, यानी कि ये ऑप्शन भी आपका इनकरेक्ट है। Between external ear and middle ear, तो आपको बता देता हूँ एक्सटर्नल और मिडिल ईयर के बीच में आपको TYMPANUM_MEMBRANE देखने को मिल सकती है बच्चों, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन देखने को नहीं मिल सकती है। तो अल्टीमेटली इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होना चाहिए वो क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, जिसमें दिया जा रहा है middle chamber of membranous labyrinth, in other words scala media. चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। In oval window there is an aperture in which stapes is fitted, it is, यानी कि हम सभी जानते हैं कि जो आपकी स्टेपस बोन है जो स्टेरप शेप्ड होती है, यानी सबसे स्मॉलेस्ट बोन है, और हम सभी जानते हैं कि ये अटैच्ड होती है किससे, तो इनर ईयर की COCHLEA की ओवल विंडो से ये अटैच होती है। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि ओवल विंडो में एक अपर्चर होता है जिसमें स्टेपस फंसी होती है, अटैच होती है, फिट होती है, उस विंडो को, सॉरी उस अपर्चर को अपन क्या कहते हैं? तो ओवल विंडो में वो अपर्चर, उसका नाम बताना है आपको जिसमें स्टेपस बोन अटैच होती है। तो ये नॉन एनसीईआरटी क्वेश्चन है पर आ चुका है प्रीवियस ईयर में, तो आपको मैं सीधा सीधा बता देता हूं इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा fenestra ovalis. Fenestra ovalis basically is an aperture present in oval window in which stapes bone fitted, यानी कि स्टेपस बोन फिटेड होगी ओवल विंडो के एक अपर्चर में जिसका नाम है फेनेस्ट्रा ओवालिस। तो ये आपको रट लेना है। अगला क्वेश्चन हम आते हैं और हमारा आखिरी क्वेश्चन जो है उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है which of the following structure is not filled with endolymph, यानी कि इनमें से कौन सा स्ट्रक्चर है जो एंडोलिम्फ से फिल्ड नहीं होता है। तो इनमें से कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो एंडोलिम्फ से फिल्ड नहीं होता है, तो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो यूट्राइकल, जिसको हम यूट्राइक्यूलस भी कहते हैं, तो यूट्राइक्यूलस या यूट्राइकल जो होता है that is the part of otolith organ, या ओटोलिथ ऑर्गन में ही हम लोग यूट्राइकल को स्टडी करते हैं जो कि मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ का पार्ट है और इसके अंदर डेफिनेटली एंडोलिम्फ भरा होता है, आपने पढ़ा हुआ है। इस तरीके से दो बलून शेप्ड स्ट्रक्चर आपने देखे हुए हैं। वेस्टिबुलर एपरेटस में इस तरीके से जो बलून शेप्ड स्ट्रक्चर होते हैं उन दो बलून शेप्ड स्ट्रक्चर में से एक को सैक्यूल कहा जाता है और एक को हम लोग जनरली यूट्राइकल कहते हैं। तो सैक्यूल एंड यूट्राइकल दोनों ही मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ के पार्ट होते हैं और इनके अंदर एंडोलिम्फ भरा होता है। तो पहले ऑप्शन में तो आप बता सकते हैं कि इसमें एंडोलिम्फ भरा होता है, ठीक है ना। उसके बाद आपको टिम्पैनिक कैविटी दिया जा रहा है, तो टिम्पैनिक कैविटी में हम सभी जानते हैं किसी भी टाइप का कोई एंडोलिम्फ नहीं प्रेजेंट होता है, तो यहाँ पर ये तो गलत है, यहाँ पर एंडोलिम्फ प्रेजेंट नहीं होगा, टिम्पैनिक कैविटी में बिल्कुल नहीं होगा। सैक्यूलस में भी एंडोलिम्फ होगा, जैसे कि मैंने आपको बता दिया, तो यहाँ पर भी एंडोलिम्फ होगा, प्रेजेंट होगा एंडोलिम्फ। और सेमी सर्कुलर डक्ट, यानी कि आप अच्छे से जानते हैं कि जो वेस्टिबुलर एपरेटस होता है उसमें तीन ऐसी सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं जिनके नीचे का बेस वाले पार्ट को हम एम्प्यूला कहते हैं, जहां पर एक हाईली सेंसरी पार्ट प्रेजेंट होता है जिसको हम क्या कहते हैं, तो क्रिस्टा एम्प्यूलारिस कहते हैं, जिसमें कि HAIRS CELLS होती हैं और ये डायनामिक बैलेंस को बनाए रखने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं कि जो सेमी सर्कुलर कैनाल होती हैं उनके अंदर जो मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ का पार्ट है इस तरीके से ये मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ जो इनके अंदर होती है, उस मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ को हम जनरली सेमी सर्कुलर डक्ट कहते हैं। तो देखिए सेमी सर्कुलर कैनाल के अंदर क्या होगा, पेरिलिम्फ, लेकिन सेमी सर्कुलर डक्ट किसका पार्ट है, मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ का, inside the semi circular canal. तो इसमें क्या प्रेजेंट होगा, डेफिनेटली एंडोलिम्फ प्रेजेंट होगा। तो यहां पर राइट आंसर होना चाहिए आपका टिम्पैनिक कैविटी, जिसमें कि एंडोलिम्फ प्रेजेंट नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, the roof of scala media is called, यानी कि स्काला मीडिया की रूफ को आप क्या बोलेंगे, रूफ मतलब टॉप पार्ट है ना, तो स्काला मीडिया की रूफ को आप क्या बोलेंगे, जल्दी से मैं एक डायग्राम बना देता हूं। अब आप इस डायग्राम को ध्यान से देखेंगे, यहां पर मैं एक डायग्राम बना देता हूं, आप उस डायग्राम को ध्यान से देखेंगे। चलिए ये मैंने बोनी लेबिरिंथ बना दिया COCHLEA का, ठीक है ना। ये इसके अंदर मैंने क्या बना दिया, मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ, ठीक है ना। अब आप अच्छे से जानते हैं कि जो मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ होता है, मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ जो होता है उसमें अपर मेम्ब्रेन को हम क्या बोलते हैं, रीजनर मेम्ब्रेन। तो ये है आपकी रीजनर्स मेम्ब्रेन। नीचे वाली मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं बेसिलर मेम्ब्रेन। ये भी आपको अच्छे से पता है। अब बात हो रही है रूफ ऑफ स्काला मीडिया किसे कहते हैं, तो बीच में जो स्पेस है उसको स्काला मीडिया कहा जाएगा। इसका रूफ क्या होगी, जिसका रूफ होगी रीजनर्स मेम्ब्रेन। तो ऑब्वियसली बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन, इसका राइट आंसर होगा option number one Reissner's membrane, क्योंकि बेसिलर मेम्ब्रेन बॉटम पर होती है, TECTORAL_MEMBRANE ORGAN_OF_CORTI के ऊपर, लेकिन स्काला मीडिया में बॉटम पर होती है। ORGAN_OF_CORTI भी बेसिलर मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट होता है जो स्काला मीडिया के बॉटम पर होता है। तो राइट आंसर होगा रीजनर्स मेम्ब्रेन, ठीक है ना। तो आपको ये आंसर समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट्स आपने बड़े इंपॉर्टेंट दस ग्यारह क्वेश्चंस को यहाँ पर स्टडी किया है। HUMAN_EAR के बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसी टाइप के कोई क्वेश्चन आपके NEET एग्जामिनेशन में HUMAN_EAR से आने की प्रोबेबिलिटी रहेगी। तो इस लेक्चर में जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपसे डिस्कस किए अलॉन्ग विद देयर सॉल्यूशन, आप उनको ध्यान से पढ़िए, समझिए। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you very much.